नमस्कार योगी सरकार दूसरी राज़्ों में फसे उत्रप्रदेश के मज़्दूरों को वापस उलाए उन्हें 14 दिन क्वारंटाइन रख करने के बाद राशन और 1000 रुपए देने की मुख्यमंद्री ने घोशना किये है सुप्रिम कोर्ट ने पत्रकार अर्नब गोसावी की गिरफ्तारी पर तीन हफ्ते की रोक लगा दिये केंद्री करमचारियों के महंगाई भत्ते को जुलाई 2017 से रद्ध करने की मुधी सरकार की घोशना को राखुल गांदी ने अमानुए बताया उन्होंने कहा इस संकट के समय में बुले ट्रेंड शुरू करने की जुरूरत नहीं है उसके बजाए करमचारियों को पैसा दिया जा सकता है महराज में हर दिन साथ हजार से अधिक कुविक टेस्ट हो रहे हैं लेकिन 95% रिपोर्ट से नेगेटिव आ रहे हैं अगले 6 महा तक बैंक करमचारी हरताल नहीं कर पाएंगे इंद्र सरकार ने एक अध्यादेश के जरिये कानूँ बनाया है जिस पे बैंक करमचारियों के हरताल पर रोक लगाई है या कानूँ इसके अप्रेल से लागू हुआ है चीन के 5 लाग रैपिट टेस्ट भारत ने लेने से इंकार कर दिया है भारत ने कहा है कि हम उसकी खुपी कोड़ी भी नहीं देंगे ये सारे प्रेट भारत चीन को वापस करने जा रहा है भारत कोरोना के संकट से जोज रहा है पूरा देश में जगे जगे कोरोना के मरीदों की बढ़ोत्री हो रही है ऐसे में इसके रोक थाम के लिए जो भारत सरकार प्रयास कर रही थी राज्य सरकारे प्रयास कर रही थी उसको चीन ने जबरदस जटका दिया है ये जटका मिला है हमें कोवीड टेस्ट करने की जो उन्होंने किट भेजी थी वो सब नकली निकल गए यहने वो प्रमानित नहीं है उसके रिजल्ट पे भरोसा नहीं किया जा सकता है और जब इसका परिक्षण किया तो इसमें तरह तरह के एक से रिजल्ट नहीं मिले हाला कि भारत सरकार के ये किट खरिदने के पहले ही अमरिका, चीन, इटली ने इसको घटिया बताया था और जो चाइना ने मास्क सप्लाई किये थे भारत, नेपाल और पकिस्तान को वो भी घटिया निकले थे उसको वही रोग दिया था लَّकिन चोकी भारत में मास्क बड़े पेमाने के पैदा होते हैं तो मास्क बारत way to ये भारत को बड़ी परेशानी नहीं कहीं, कई उन्ने गमचे लपट लिए, कई उन्ने कपड़े लगा लिए किट की समस्या से निजात पाने के लिए सरकार को लगा कि अच्छे दर्जे के हम किट खरीदेंगे लेकिन चीन ने जो माल भारत को भेजा वो चीन के जो विजली की जालर आती है चार दिन जलती विर्बंद होती है उसी तरह निकल गया अब प्रश्नी ये है कि क्यों मंगाया हमने चीन से ये माल भारत के 15 दिन इस माल को मांगाने में अर्डर प्लेस करने में वहां से लाने में और डिस्टिबूट करने में चले गाए अगर हम इस से बेटर कहीं के टेस्ट किट लिये होते हैं तो ये 15 दिन के लडाई हमारी शायद खड़ जाते हैं लेकिन ऐसा नहीं हुआ इसमें एक और चीज हो गई है कि पुने के नेशनल वायरोलोजी साइंस ने एक किट बनाया था उस पे सरकार ने भरोसा नहीं जिता है वो तो भारत में बना हुआ था उसने कहा हमारे इसमें परिक्षन करकर देखो महारा सरकार ने कहीं उसमें टेस्ट किया और बहुत उसको अच्छा पाया और ये तो केंदर सरकार का अपना उपकरम था फिर केंदर सरकार ने इसके उपर क्यों भरोसा नहीं किया जो किट बाठने की बारी आई और पीपी, केट, वेंटिलेटर और इससे कोरोना से जुड़ी साधन सामगरे की बात आई तो केंद्र ने सारा मसला अपने पास खीच लिया कहा कि नहीं ये संट्रलाइज सिस्टम है यहां से आप खरीद होगे उसने महराज सरकार को भी 75,000 किट दिये महराज सरकार ने पूरा इंतजाम कर लिया था BMC जो मुंबई महानगरपाली का है इसने यहां पर एक दल बनाया था और उन्हेंने घोशना की थी कि कल से हम 75,000 लोगों के मुंबई में रैपिट टेस्ट काएं थे लेकिन अचानक केंद्र ने खहा कि यह रैपिट टेस्ट आप रोग देजी वचे क्योंकि जैपूर में डाक्टरों ने इस टेस्ट कीट की पोल खोल देते उन्होंने वहाँ पाया कि यह टेस्ट कीट के रिसट अवश्विस नी है इस पर बरुसा ने करे आ जा सकता राजिस्तान के स्वास्य मंत्री है रगुश शर्मा शर्मा जी ने बताया कि यह टेस्ट कीट 168 मरीदों के उपर हमने इस्तिमाल गए राजिस्तान फिर अपने कहा का भाई इसके प्रामानेक का जाचने के लिए जो एडमिट लोग है जो एलाज ले रहे हैं अल्रेडिये जो प्रूब हो चुके पॉजिटिव है उन पर इनका टेस्ट किया रहा है 168 लोग नेगेटिव पाए हुए आप जरह सोचें अगर इस पे उन डाक्टरों ने भरुसा कर लिया होता और उन्हें बाहर छोड़ दिया होता तो कितने सारे लोग संकर्मित हो जाते इस से लेकिन उन्होंने दो तीन बार इसके अलग लग तरीके से चाश की और IMCR को बताया कि ये टेस्ट भरुसे मंद नहीं है IMCR ने भी टेस्ट किये और तुरंट सबको आदेश दिये कि कोई इस टेस्ट किट का इसमाल नहीं करेगा अगर इसको इसमाल कर देते हैं और मान लो जो सही में पॉजिटिव है वो लोगों में फैल जाते हैं अगरत की पतनी क्या सिति हो जाते हैं इसलिए इसे रोग दिया लेकिन एक और चीज़ हुई केंदर से खरीदना पड़ेगी ठीक है मारा सरकार को टेस्ट किट चाहिए थे उसने 670 रुपए में चीन की टेस्ट किट खरीदे आप केंदिर सरकार से और भी लोगों ने खरीदा, हर्याना सरकार ने खरीदा, दूसरे सरकारों ने खरीदा लेकिन प्रश्ण यह उड़ता है कि यह सेंट्रलाइज करने के जुरूत क्या थी अगर किसी राज्य के पास कोई साधन मौजुद है, जैसे मुंबई में सारी फार्मा कंपनीज है, अस्पताल है, अगर वो स्थानी कहीं से दवाईया खरीदना चाहे, तो वो दिल्ली के हवाई जहाज के लिए क्यों राह देखे, इससे तो और समझ जाएगा, और मरीद बढ करा हो जाएगा, लेकिन ऐसा कानून केंद्र ने बनाया, अब यह ऐसा क्यों बनाया, यह तो केंद्रिय स्वास्नमंत्री जाने, या जो IMCR है, वो जाने, लेकिन इसके बावजूद, 36 गड़ सरकार में, दक्षिन कोरिया की, एक कमपनी से, सबसे सस्ते में, 337 रुपे में, COVID test kit खरीदे, यह दक्षिन कोरिया की कमपनी, भारत में ही इसका प्लांट है, माने सर में, उतरा खंड में, और, इसने सबसे पहले, अलग-अलग राज्यों से संपर किया, 36 गड़ सरकार से भी संपर किया, 337 रुपे में, 36 गड़ सरकार ने इनको अर्डर भी दे दिया, test kit मंगवा भी लिए परियाप्त, और accuracy के मामले में, यह test kit एक नंबर साबित होया, तो, कोरोना के नाम पे क्या कोई देश में घबला हो रहा है, ऐसी कह चुरत पड़ी है, कि हर राज जिस पेंदर से ही खरीद है, अब मैं जो आपको जानगारी दूँगा, उससे आप यह निश्कर्ष निकाल सकें, हर्याना सरकार को, यह चीनी रेपिड कोविद टेस्स की जो kit थी, वो एक लाख नग बेची गए, वो हर्याना सरकार में 780 रुपे में खरीदे, फिर करनाटक सरकार को, यह कीट मिली 640 रुपे में, महराज सरकार को, 650 रुपे में, और कोई राज्यों को मिली 760 रुपे में, तो यह अलग-अलग राज्यों में संकट के समय, अलग-अलग कौन सा व्यापार चल रहा है, दवाई के दाम एक से क्यों नहीं, किट के दाम एक से क्यों नहीं, लेकिन ऐसा हुआ है, इसके उपर कई राज्यों ने आपति जायर भी की है, हर्याना के सरकार ने खुद कहा, कि हमें यह सब-स्टेंडर्ड चीनी किट नहीं चाहिए, हमें इससे सस्ते आदे दाम में दक्षिन कोरिया के कमपनी, जो कि SD बायो सेंसर नाम है उसका, वो हमें यह किट 380 रुपए में दे रही है, 36 रुपए में, हर्याना सरकार उसको खरीदे दे 380 रुपए हैं, इसका मतलब किट की खरीदी के लेकर सबका दलाली, सबका कमिशन उसमें एड़ होता जा रहा है, और पूरा खेल, बिना कोई टेंडर के, बिना कोई टेस्टिंग के, बिना कोई जांच के, खरीदी हो रही है, कौन खरीदी कर रहा है, केंदर सरकार, राज जी अगर सस्ते दाम पे अगर कल महरास ने का कि नहीं मुझे ज़्यादा तादाद में चाहिए, तो यह 337 आपने 36 गड़ को दिया, यह हमको 330 में दे तो क्या वो कंपनी नहीं देगी, देगी, अब यह दक्षिन कोरिया की जो कंपनी है, वो भारत में है, उसमें काम करने वाले सारे भारती लोग है, और इसने वादा किया है कि हर हफ्ते हम पांच लाग किट बना के आपको देंगे और रात दिन ही लोग काम पे लगए हुपे आपने, कार खाने में, लेकिन फिर ऐसी कौन सी बात थी, जो हमको 760 रुपे की Chinese किट खरीदने की जरुरत पड़ी, जिसको ना तो कि किसी ने पा जाल है है कि संकट का समय है, इसलिए तुर ant ओर दिया गये, पर वहां क्यों दिया गये जब भारत में कई लोग तैयार थें। हमने चाहिना के ओपर भरोसा क्यों जताया, जिसके फटाके पर हम विश्वास नहीं करते हैं, जिसके जालर पर हम विश्वास नहीं करते हैं, उससे हमने उसके खिट पर हमने भरोसा किया, क्या चाहिना जो पूरा विश्व में बदनाम हो गया है, कोरोना एक्सपोर्ट करने क तो क्या हम चाइना को भी मदद करने जा रहे थे हैं कि भाई आपकी जो टेस्ट है उससे हम टेस्ट करेंगे अब कल्पना की जिब बिहारी जैसे राज्य में अगर टेस्ट कि पहुंच जाती है और वहां देख के कहते हैं भाई नेगेटिव हो घर चले जा और पूरे देश सवाल आप तक पहुंचने नहीं दे रहा है इसलिए आपको रुमायन दिखाओ आपके लिए फालतों के बहसे चलाओ हिंदु मुस्लिम के जगला दिखाओ इन सवालों पर चर्चा कौन करेगा क्या यह सब सवाल गोधी मेडिया सुनिया गांधी से पूछने वाला है कि बत करता है तो बाबु मंत्री सब अपनी रोटी सेख लेते हैं और फिर आप चिलाते रहों कि सोनिया जी बताइए यह घपला कैसे हुआ आपने क्यूं खरीदी इस घड़ में सबसे सस्ती हम लोग को महेंगे कि हम नहीं खरीद पाए कि इस तरह से देश चलेगा सोचे यह गोदी मेडिया 24 घंटे आपको बता रही है कैसे मोदी जी ने कुरुणा की लड़ाई जीत ली कैसे मोदी जी कुरुणा की जंग जीत रहे हकीकत ठीक उल्टे है तीवी आपको गाइड नहीं मिस गाइड कर ला है आज के लिए इतना है मिलते हैं नमस्कार कर दो कर दो कर दो